आप देख रहे हैं SDN News तुद्धे की बाद आपके साथ उनका कहना है कि उन लोगों के खातों में नवेंबर 2017 से ही पेंशन योजना के तहत सरकार द्वारा दी गई राशी नहीं आ रही है कई बार प्रखंड कार्याले से लेकर स्थानिया मुख्या तक इसकी फर्याद लगाई पर आज तक राशी नहीं मिल पा रही है विधायक ने सभी लोगों की समस्याओं को ध्यान पुरुवक सुना साथ ही इन लोगों को किन कारणों से पेंशन राशी नहीं मिल पा रही है उन कारणों की जाच करने का आदेश प्रकंड विकास पदाधिकारी को दिया कर रही है और बार बार कहा जा रहा है कि पेंशन इस कारण से रुका हुआ है उसके खाता को सही करके उसको भेज चकर अब यसे दिलाया जाए मानिय मुक्मंतरी जी भी आया थे इनको भी हम लोग ने सवाल उठाया और उनसे भी कहे थे कि पेंशन का जो सवाल बहुत गंभीर है और कितने लोगों का पेंशन नहीं मिल सका मर गया पेंशन रह गया नहीं मिल सका और यह सवाल बहुत गंभीर है हम मांग करते हैं सरकार से कि इन लोगों का जो पेंशन का जो भी जूज है बाकी है सब को पेंशन जल्द हो सरकार इसक पुरुस मेरे साथ है जो महिनों महिनों परकंट का रियले का चक्कर लगाते सिवाय अस्वासन की कुछने मिलते हैं आज इन लोगों ने भी सुत्री बाठक में भाग लेने आएक कस्वा बिदायक मुहम्मद अफाक अलम पर घराब कर अपनी बाते रखी आई ये बात करते है इन पर घराब को जानते हैं कि परेसानी ए ये बताई ये आप कहां से आ रहे हैं दुए मसले आपनी ये लग जायेगा हो जागा है आपके पुछते नहीं है क्यों नहीं मिल पारा है खाता बिल्किल ठीक है लगवग 75-35 साल की बुजू के महला हमारे साथ है यह जोजाना परकंट कर्याल है इस उमीद से आती है कि आज नकल उसके घर में भी दिये जलेंगे रोटी बनेंगे ताकि वो खा सके सरकार चाह रही है कि बृद्ध जनों को कोई परिसानी नहों इसके लिए पैंसन की वबस्ता की गई